Hello friends, welcome to StudyWithConcepts. देखिए, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि अभी IBPS, RRB PO और RRB Clerk का एग्ज़ाम होने वाला है। उसी प्रकार से है ना, जैसे कि अभी तो ये 12 तारीख को था तो वो पोस्टपोन्ड हो गया 12 सितंबर, लेकिन 19 सितंबर को तो अभी हमारा शेड्यूल्ड है RRB Clerk, है ना। फिर उसके बाद 3 अक्टूबर को है हमारा IBPS PO, फिर क्लर्क है, फिर उसी प्रकार से मतलब ये सारे आपके बैंक के एग्ज़ाम अब कंटिन्यू चलने वाले हैं। तो उसमें सबसे ज़्यादा तो वेटेज रहता है Reasoning में, वो रहता है पजल का, है ना। 4 क्वेश्चंस मतलब 20 मार्क्स के क्वेश्चंस आपको पजल से ही देखने को मिलेंगे। अब वो Puzzles जो है, वो Puzzles जो है वो आपका किसी भी पैटर्न पर हो सकता है, है ना। जैसे कि single row puzzle, double row puzzle, है ना। एक नॉर्थ साइड है फेस, एक का साउथ साइड है, है ना। इसमें कोई बैठे हैं, इसमें कुछ बैठे हैं 5-6 लोग। सर्कुलर बेस्ड, है ना, rectangular based, square based, triangular based, clear ना। Floor based puzzle, floor based के साथ साथ इसमें आपके ऑर्डर एंड रैंकिंग वाले जो होते हैं वो ऑर्डर एंड रैंकिंग, आपके डे पर बेस्ड पजल, मंथ पर बेस्ड पजल, किसी भी प्रकार के आपको पजल देखने को मिल सकते हैं। 2 वेरिएबल Puzzles और 3 वेरिएबल पजल, या सिर्फ एक ही वेरिएबल हो, या 4 वेरिएबल पजल, 4 वेरिएबल तक आने लगे हैं, 4 वेरिएबल पजल। तो किसी भी प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, वो आपका इजी टू मॉडरेट होंगे प्री में, है ना। वो आपके इजी टू मॉडरेट होंगे, जितने भी पजल के क्वेश्चन होंगे वो इजी टू मॉडरेट होंगे। प्री की बात कर रहा हूँ मैं, किसकी, प्री की, ठीक। फिर मेंस के भी मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चंस बताऊंगा, जैसे जैसे लेवल आएगा वैसे वैसे मैं आपको बता दूंगा कि ये प्री का है या मेंस का है क्वेश्चन, क्लियर। चलो, तो आज मैं आपको एक मॉडरेट लेवल की एक पजल करवाने वाला हूँ। एक पजल मैं करवा रहा हूँ और दूसरी जो पजल है वो आपको होमवर्क है। उस होमवर्क में आपको पहले वो पजल को सॉल्व करना है घर पर, और उसके बाद मैंने वहाँ 3 क्वेश्चन दिए हैं, उन तीनों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपने वो तीनों के आंसर अगर आपने दे दिए तो समझ जाना कि आपकी पजल जो है, आपको Puzzles मतलब काफ़ी अच्छे से आती है। अब सिर्फ और सिर्फ आपकी एक्यूरेसी तो सही है, अब सिर्फ और सिर्फ आपको इस, अ, स्पीड पर ध्यान रखना है कि मैं पजल को जल्द से जल्द दो से तीन मिनट में मैं कैसे सॉल्व करूँ। क्लियर? चलो तो पहले मैं आपको एक पजल करवा देता हूँ, फिर मैं आपको होमवर्क दिखाऊंगा। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन है अपना, पहली जो पजल है वो क्या है ये। अब ये देखने में तो बहुत बड़ी पजल लग रही है, है ना, देखने में तो बहुत बड़ी पजल है, लेकिन भैया ये हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, है ना, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, इसलिए तो ये इतनी सी है पजल और ये इतनी है। और एक चीज़ मैं आपको बहुत अच्छे से बता दूं, जितनी बड़ी पजल होती है उतना करने में मज़ा तो आता है और उतना ही हमको इजी भी लगता है। क्यों? क्योंकि अगर ज़्यादा बड़ी अगर पज़ल है तो समझ जाना कि ज़्यादा हमको डाटा वहाँ पर अच्छे से दिया होगा, ऐसा समझ के चलना तो आप उस पज़ल को आराम से कर लोगे, वरना इतना बड़ा पज़ल देख के ही घबरा जाओगे। क्लियर? अब हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है। क्लियर? जिसको जैसा पढ़ना है वैसा पढ़िएगा और क्वेश्चन को मेरे साथ चलते चलते सॉल्व करो। मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, देखो पजल तो सबको आती है, लेकिन उस पजल को सॉल्व कैसे करते हैं, क्या अप्रोच से हमें एग्जाम में सॉल्व करना है, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ। P Q R S T V and W are seven friends, each of them likes particular fruit. Apple, banana, pear, guava, orange, mango and watermelon, and each of them has a favorite city. Mumbai, Pune, Delhi, Kolkata, Chennai, Hyderabad and Cochin. The choices of fruit and favorite city of seven friends are not necessary in the same order. Order की बात हो रही है, यहाँ पर मुझे पता चल गया कि फ्रेंड्स हैं और क्या-क्या है, फेवरेट इनके फ्रूट है और क्या है, सिटी है फेवरेट। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स। अब मेरे पास एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं है, इसलिए मैंने एफ आर करके लिख दिया फ्रेंड्स। उसके बाद अच्छा एक सेकेंड में इसको ज़रा रिमूव कर देता हूँ। हाँ, फ्रेंड्स हैं, ठीक है, फ्रेंड्स हैं। उसके बाद फ्रूट है, क्या है फ्रूट, फ्रूट छोटा सा है, लिख सकता हूँ मैं, फ्रूट है। और एक और चीज़ यहाँ पर क्या है सर, एक और चीज़ है यहाँ पर सिटी, तो मैंने यहाँ लिख लिया सिटी। इतनी चीज़ क्लियर है, इतनी चीज़ क्लियर है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर जो जो चीज़ें दी गई है वो मैं एक बार रफली लिख लूँगा, सिर्फ एक ही बार लिखूंगा और सारी चीज़ें एक बार में क्लियर हो जाएगी। देखो क्यू लाइक्स मैंगो, ठीक, क्यू लाइक्स मैंगो, मैंने यहाँ लिख लिया कि क्यू को क्या पसंद है, मैंगो, मैंगो पसंद है, है ना। स्पेलिंग थोड़ा सा और राइटिंग पर थोड़ा सा देख लीजिएगा, है ना, मैं बाकी डिक्टेट कर रहा हूँ और इतनी इतनी अच्छी तो है कि अ, समझ में आ जाएगी, है ना। Q likes mango and his favourite city is Chennai, and his favourite city is Chennai, तो ये हो गया चेन्नई।
दूसरा क्या कहा है? दूसरा मुझे कहा है the one whose favourite city is Pune likes watermelon. यहाँ पर कोई फ्रेंड है, यहाँ पर कोई बंदा है, उसको वाटरमेलन है ना, वाटरमेलन पसंद है और उसकी जो फेवरेट सिटी है वो क्या है? पुणे, पुणे। तीसरा, T's favourite city is Kolkata. T की जो फेवरेट सिटी है, अब ये हमें यहाँ पर फ्रूट नहीं पता, टी की फेवरेट सिटी क्या है? कोलकाता। चौथा, R likes guava and his favourite city is not Mumbai. Are को क्या पसंद है सर? गुआवा, गुआवा। और इसकी जो फेवरेट सिटी है वो मुंबई तो नहीं है, तो मैंने यहाँ पर डब्बे में क्या लिखूंगा, जो इसका फेवरेट होगा वो, और यहाँ पर मैं मुंबई लिख के ऐसा क्रॉस कर देता हूँ कि मुंबई नहीं है, ये उस चीज़ को शो कर रहा है। क्लियर। पांचवा, W's favourite city is Cochin and he does not like either banana और पियर। देखो डब्लू, ठीक है ना, डब्लू की जो, डब्लू का जो फेवरेट सिटी है वो क्या है? कोचिन। वो क्या है? कोचिन। मैंने यहाँ लिख लिया कोचिन। और डब्लू को ना ही बनाना पसंद है और ना ही पियर। डब्लू को ना ही बनाना पसंद है और ना ही पियर, मैंने यहाँ लगा दिया क्रॉस। सिक्स्थ क्या दे रखा है? T does not like pear. अच्छा एक चीज और रह गई कि the favourite city of the one who likes orange is Hyderabad. ठीक है, एक कोई फ्रेंड है, एक कोई बंदा है, उसको क्या पसंद है? ऑरेंज। उसको क्या पसंद है? ऑरेंज। और वो उसको सिटी कौन सी पसंद है? हैदराबाद। ठीक, seven point, T does not like pear. T को पियर पसंद नहीं है। Eighth, P's favourite city is neither Pune nor Hyderabad. P की जो फेवरेट सिटी है वो ना ही पुणे है और ना ही हैदराबाद है। Ninth, S does not like watermelon. S को वाटरमेलन पसंद नहीं है। बस मैंने जहां ये सारे पॉइंट्स लिख लिए वहां अब मैं ऊपर जो मैंने टेबल बनाया वहां पर मैं अब मैं इजीली वहां पर चीज़ों को लिख सकता हूँ, है ना, मैं इजीली वहां पर चीज़ों को लिख सकता हूँ। क्लियर। अब देखो मैंने जब ये पूरा बनाया तब मुझे एक चीज़ पता चली कि ये जो P Q R S T V W है इनकी सिटिंग अरेंजमेंट से मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पी ऊपर बैठा है, नी-, नीचे बैठा है, है ना, उससे मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं यहाँ एक बार सारे के नाम लिख लेता हूँ, P Q R S T वी और डब्ल्यू, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, क्लियर। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, जैसा जैसा क्वेश्चन में कहा है वैसा वैसा मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। देखो मैं यहाँ लाइन खींच रहा हूँ ऐसी, आपको एग्जाम में खींचने की ज़रूरत नहीं है, क्लियर ना, आपको एग्जाम में खींचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। इसमें क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा, आपको एग्जाम में खींचने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसको अलग कलर से यहाँ पर लिखूंगा ताकि हमें चीज़ें यहाँ पर क्या हो, क्लियर हो। अब जैसे ही मैंने यहाँ पर ये जो एक से लेकर नौ तक पॉइंट लिखे, मैं चीज़ों को अब आसान कर रहा हूँ मेरी पजल में। मुझे जो जो पता है, जो जो एग्जैक्ट पता है वो वो तो पहले फिल कर दो, जो जो एग्जैक्ट पता है। जैसे कि क्यू को मैंगो और चेन्नई पसंद है, तो क्यू फ्रूट क्या है, मैंगो, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, चेन्नई, ठीक है। ये मैंने लिख लिया, इसको मैंने राइट पे क्लिक कर दिया, ठीक है। टी को क्या पसंद है, टी को कोलकाता, टी यहाँ पर मैंने लिख दिया कोलकाता। आगे चलते हैं, आर को गोवा, गुआवा पसंद है, आर को गुआवा फ्रूट पसंद है, है ना, और उसको मुंबई पसंद नहीं है, ठीक है। वाटरमेलन, वाटरमेलन जो है, सॉरी डब्लू जो है उसको कोचिन पसंद है, डब्लू यहाँ पर मैंने लिख दिया कोचिन, है ना। और टी को पियर पसंद नहीं है, पी को पुणे और एस को वाटर, वाटरमेलन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बस यहाँ तक चीज़ें मुझे पता थी, है ना, यहाँ तक मुझे चीज़ें पता थी और मैंने ये सारी चीज़ों को यहाँ पर लिख लिया। अब मैं क्या चीज़ यहाँ से उठाऊँ, देखो मैं बहुत धीरे धीरे समझा रहा हूँ ताकि चीज़ें यहाँ पर क्लियर होती चले। अब मैं क्या यहाँ पर उठाऊँ, तो मैं यहाँ पर देख सकता हूँ, देखना ध्यान से, कि जिसको वाटरमेलन पसंद है ना उसको पुणे पसंद है, जिसको वाटरमेलन पसंद है उसको पुणे पसंद है। यहाँ पर वाटरमेलन एस को पसंद नहीं है, मतलब एस में तो वाटरमेलन और पुणे नहीं आएगा। पी को पुणे पसंद नहीं है, पी को पुणे पसंद नहीं है, लेकिन पुणे उसको पसंद है जो वाटरमेलन पसंद है, जिसको वाटरमेलन पसंद है उसको पुणे पसंद है, मतलब पी में भी वाटरमेलन और पुणे नहीं आएगा। तो बचा क्या, तो बचा क्या, बचा सिर्फ और सिर्फ वी, बचा क्या, सिर्फ और सिर्फ वी। तो यहाँ पर आएगा वाटरमेलन और यहाँ पर आएगा क्या, पुणे। ऐसे करना है सॉल्व। क्लियर हो गया, इतनी चीज क्लियर है। अब समझो, अब एक कोई ऐसा पर्सन है एक कोई ऐसा पर्सन है जिसको ऑरेंज और हैदराबाद पसंद है, जिसको ऑरेंज और हैदराबाद पसंद है। अब देखना, पी को हैदराबाद पसंद नहीं है तो यहाँ पर तो आएगा ही नहीं हैदराबाद और ऑरेंज, यहाँ पर तो आएगा ही नहीं हैदराबाद और ऑरेंज। क्लियर? तो एक ही जगह बची है, वो कौन सी है? ये वाली। तो यहाँ पर मैंने लिख लिया ऑरेंज, यहाँ मैंने लिख लिया हैदराबाद। क्लियर हो गया सभी लोगों को? ये भी हमारा कंप्लीट हो गया, ये भी हमारा कंप्लीट हो गया। क्या इतनी चीज़ समझ में आई? ठीक, अब समझना, अब समझना। अब यहाँ पर मैं और क्या चीज़ उठा सकता हूँ मुझे ये देखना है। यहाँ पर मैं और क्या चीज़ें उठा सकता हूँ मुझे ये देखना है। देखो, टी को पियर पसंद नहीं है, पियर यहाँ पर नहीं आ सकता, ठीक है। और टी को पियर पसंद नहीं है तो पियर वहाँ पर नहीं आ सकता, तो फिर वहाँ पर क्या आ सकता है हमें वो देखना है। तो अब कौन-कौन से तीन फ्रूट बचे हैं मेरे पास? तीन फ्रूट कौन-कौन से बचे हैं? पियर, बनाना और एक और कौन सा? एक और वो जिसका अभी तक हमने यहाँ पर नाम लिया ही नहीं होगा, है ना, एप्पल। एप्पल कौन सा एक और बचा है? एप्पल। तो मैंने यहाँ लिख लिया एप्पल, ठीक। अब इन तीनों में से यहाँ पर पी में, टी में और डब्ल्यू में चीज़ें आएगी, ठीक। अब देखो डब्ल्यू में देखो बनाना और पियर नहीं हो सकता, डब्ल्यू में बनाना और पियर नहीं हो सकता, तो कौन सा होगा? एक ही तो बचा है फिर एप्पल, तो एप्पल हो गया, ठीक है, ये भी क्लियर हो गया। अब पी में एस को, सॉरी टी बचा है ना, टी को पियर पसंद नहीं है तो कौन सा पसंद होगा फिर? बनाना, तो यहाँ पर बनाना आ गया। अब एक बचा है पियर, वो कहाँ आएगा? वो इधर आएगा। चलो फ्रूट का तो पूरा कंप्लीट हो गया। मैं बहुत धीरे धीरे समझा रहा हूँ क्योंकि पहली पजल है, इसलिए मैं बहुत धीरे धीरे आपको चीज़ों को समझा रहा हूँ। क्लियर? ठीक है। अब दो सिटी बची है, मुंबई यहाँ नहीं आ सकता तो मुंबई कहाँ आएगा? इधर। तो फिर अब आर पर कौन आएगा? आर पर वो आएगा जिसका अभी तक मैंने नाम नहीं लिया। किसका नहीं लिया? देखो, देखो यहाँ पर मुंबई, पुणे, दिल्ली, दिल्ली का नहीं लिया था तो दिल्ली आ गया इधर। बस बन गई आपकी पजल। ये पजल आपकी बन गई। जैसे ही आपने बनाया आपको पाँच में से पाँच नंबर बिल्कुल मिलेंगे, लेकिन वो कब मिलेंगे? जब इसके पाँच क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे तब, ठीक है ना। ये बनाना नहीं है, इसको अपने को इसके पाँच क्वेश्चन सॉल्व करने, लेकिन मेन हमारा क्या है, ये बनाना ही होता है। क्लियर हो गया सभी लोगों को। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि मैंने इतने लंबी मेथड से बताया, ऐसे में तो पूरा एग्ज़ाम निकल जाएगा ये वो। तो भैया मैं यहाँ पर उन बच्चों को भी बता रहा हूँ जो पहली बार पज़ल देख रहे हैं, क्लियर? और मैंने डायरेक्ट यहाँ पर पजल उठाई है, इसके बेसिक को मैंने नहीं बताया इसलिए क्योंकि मैं आप लोग बैंक की तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों ने थोड़ी बहुत तो पजल का बेसिक समझा होगा। और ये जो मैं आपको अप्रोच बता रहा हूँ ना, आप लोग आपके मॉक टेस्ट लगा के देख लो, आपके क्विजेस लगा के देख लो, इस अप्रोच से अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करने जाओगे पजल को, तो एक्यूरेसी तो 100% रहेगी ही रहेगी, और साथ ही साथ प्रैक्टिस अगर इसी अप्रोच से करोगे तो स्पीड भी आपकी हमेशा इंक्रीज रहेगी, कभी भी डिक्रीज नहीं होगी, इसकी गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ। क्लियर? तो ये हमारा यहाँ पर बन चुका है। अब हमको इसके क्वेश्चनों के आंसर देना है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, इनके क्वेश्चनों के आंसर्स हम लोग देते हैं। क्लियर? ठीक है, चलो। तो पहला क्वेश्चन क्या है देखिएगा। पहला question, who likes apple. Apple किसको पसंद है? देखो यहाँ पर एप्पल किसको पसंद था, एप्पल पसंद है, मैं इसको दूसरे कलर से कर देता हूँ, है ना। एप्पल किसको पसंद है भैया, कौन से कलर से, येलो, ग्रीन, है ना, ग्रीन से कर देते। चलो, एप्पल किसको पसंद है, डब्लू को, तो बस यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऑप्शन ए डब्लू। ठीक, आगे चलें, चलो next question, which fruit does P like. P को कौन सा फ्रूट पसंद है? पी कहाँ है, यहाँ है। पी को पियर पसंद है, क्या ऑप्शन में पियर है? बिल्कुल है, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। क्लियर हो गया सभी लोगों को? ठीक, next question, which is R's favourite city. R की फेवरेट सिटी क्या थी? तो देखो भैया, आर की फेवरेट सिटी थी दिल्ली। आर की फेवरेट सिटी यहाँ पर क्या थी, दिल्ली। तो बस यहाँ पर आंसर टिक कर दो, ऑप्शन डी दिल्ली। बस इतने इजी है puzzle. Which of the following combination of person fruit city is incorrect, हमें इनकरेक्ट बताना है। तो आर गुआवा कोलकाता, क्या यही था? तो बिल्कुल आर गुआवा कोलकाता है ना, आर गुआवा कोलकाता नहीं, ये क्या है, आर गुआवा दिल्ली है। तो यही क्या है, इनकरेक्ट है, यही क्या है, इनकरेक्ट है। क्लियर हो गया सभी लोगों को, यही क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट है ना, इनकरेक्ट पूछा है ना। बाकी देखो, बाकी सब सेम होगा। वी वाटरमेलन हैदराबाद देख लो, वी वाटरमेलन हैदराबाद ही होगा, वी वाटरमेलन, वी वाटरमेलन और क्वेश्चन में क्या पूछा है, fruit city is in person, fruit city is incorrect. अच्छा ये भी गलत है, ये देखो ये भी गलत है, ये भी गलत है। वी वाटरमेलन हैदराबाद क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारा है वी वाटरमेलन और पुणे, ये भी गलत हो गया। फिर तो इसी प्रकार से फिर तो सारे सारे गलत होने चाहिए, फिर तो ये भी गलत होना चाहिए और ये भी गलत होना, तब फिर हमारा आंसर आएगा ऑप्शन ई। चलो चेक करते हैं, टी बनाना कोचिन, देखो जरा टी बनाना कोलकाता है, गलत हो गया। फिर उसके बाद एस गुआवा दिल्ली, ये भी गलत होना चाहिए। एस ऑरेंज हैदराबाद, ये भी गलत हो गया। इसका मतलब ये है कि भैया ये जो चार ऑप्शन है, है ना, ये जो चार ऑप्शन है ये भी इनकरेक्ट है, ये भी इनकरेक्ट है, ये भी इनकरेक्ट है, ये भी इनकरेक्ट है। तो आपका ऑप्शन फिर क्या सही हो जाएगा, ऑप्शन ई, कि भैया ऊपर के चारों क्या है, गलत है। तो option E all are incorrect. Clear हो गया सभी लोगों को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Which is V's favourite city, V की फेवरेट सिटी क्या है, चेक करो। वी की यहाँ पर फेवरेट सिटी क्या थी, पुणे थी। तो बस यहाँ पर टिक कर दो सर, ऑप्शन बी पुणे। अरे क्लियर हो गया सभी लोगों को कैसे क्या सॉल्व करते हैं पजल को। आप मुझे बस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा कि अभी जो <clears throat> हाँ एक्चुअली क्या है, <clears throat> बाहर से वॉइस आ रही थी, है ना। चलो तो अब आपको मुझे कमेंट करके बस बता देना कि मैंने ये जो पज़ल समझाई है ये इजीली समझ में आई है या नहीं, मैंने जो अप्रोच बताई है वो चीज़ क्लियर है या नहीं। अगर है तो भी बताइएगा और नहीं है तो भी, लेकिन कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ज़रूरी है। अगर आप कहोगे कि सर समझ में आया, नहीं आया तो फिर मैं दूसरी अप्रोच से उसको करवाऊंगा। क्लियर हो गया। वैसे तो ये वाली बेस्ट है, अगर ये समझ में नहीं आया तो फिर दूसरी अप्रोच से मैं आपको करवाऊंगा। क्लियर। अब मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। होमवर्क है ये, ये वाली पजल, ये दूसरी पजल है, है ना, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। इसको आप पढ़िएगा क्वेश्चन को, ठीक। उसके तीन क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। पहला क्वेश्चन ये है, दूसरा क्वेश्चन ये है और तीसरा क्वेश्चन ये है। इन तीनों क्वेश्चन के आपको आंसर कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में मैं सभी के कमेंट का वेट करूँगा। कमेंट बॉक्स में आपको इन क्वेश्चनों के आंसर देना है, ठीक। अगर सारे तीनों क्वेश्चन के आंसर अगर सही हुए, मैं सभी के चेक करूंगा और सभी को मैं पर्सनली कमेंट भी करूंगा। क्लियर। तो यहाँ पर अगर सभी तीनों क्वेश्चन के अगर आंसर सही है तो समझ जाना कि आप लोग पजल काफ़ी अच्छे तरीके से कर रहे हो, मतलब एक्यूरेसी तो हमारी सही है, हमें सिर्फ अब स्पीड पर ध्यान देना है, है ना। क्योंकि जैसे कि अभी अगर I B P S, I B P S R R B का आपका क्या है एग्ज़ाम है, तो आप सभी लोगों को पता है कि जो आपका प्री होगा वो 45 मिनट का होगा। अब उस 45 मिनट में मुझे 40 क्वेश्चन Reasoning के भी हैं और 40 क्वेश्चन मैथ्स के भी हैं, तो मैं कैसे क्या करूँगा, है ना। तो मुझे एक्यूरेसी तो मेरी ठीक है, लेकिन मुझे स्पीड पर ध्यान देना है। क्लियर हो गया सभी लोगों को? तो जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा वैसा आप करते चलिए, सारी चीज़ें आपको बनने लग जाएगी। क्लियर हो गया। अभी तो मैं आपको ईजी टू मॉडरेट लेवल बता रहा हूँ, मैं आपको ईजी लेवल भी करवाऊंगा, मॉडरेट भी और हाई लेवल भी। क्लियर, मेंस तक भी। क्लियर। चलो बस यहाँ आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों का सपोर्ट होना है ना, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। कैसे सपोर्ट, कि आपको भैया मैं जो जो चीज़ें पूछ रहा हूँ होमवर्क में उसका आंसर कमेंट बॉक्स में हमेशा दीजिएगा।
उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने के साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट उसको शेयर करना है अपने दोस्तों में, फेसबुक ग्रुप पर, है ना। फेसबुक पर आप लोग पोस्ट कर दीजिएगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, है ना। ऊपर से अगर एक क्लासेस अच्छी लग रही है तो भैया लाइक्स ज़रूर करिएगा। लाइक्स से क्या मुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है, है ना, आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है, सारी चीज़ें क्लियर हो रही है। क्लियर? तो लाइक भी करना है, क्लासेस को शेयर भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, चैनल को शेयर भी करना है। और कमेंट बॉक्स में मैं आप लोगों से जो होमवर्क पूछ रहा हूँ उसका कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। बस इतना सपोर्ट आपका चाहिए, बाकी सारी चीज़ें आप मुझ पर छोड़ो, मैं आपकी हर एक चीज़ यहाँ पर क्लियर करवाऊँगा। और कमेंट बॉक्स में कहीं पर भी अगर डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। क्लियर? हमारा Telegram channel, Facebook group, Facebook page अभी तक अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा। इनकी सारी की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। क्लियर? तो चलिए आज के लिए अपन लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।